Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको छोटे से कपड़े से बहुत ही काम की चीज़ बनाना सिखाऊँगी इस वीडियो में। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए और आपके लिए यूज़फुल हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हमने इस तरीके से एक पीस काट लिया है। ये मेरे पास छोटा सा पीस है कपड़े का। तो इसकी जो लंबाई नौ, साढ़े नौ है और चौड़ाई इसकी छः इंच है। तो इस तरीके से हमें एक पीस ले लेना है। तो ये मैं बचे हुए कपड़े से बना रही हूँ और इसको जो है हम इसमें फॉर्म लगा लेंगे और फॉर्म बीच में लगा के और नीचे कपड़ा लगा के हमें इसे सिलाई कर लेना है सबसे पहले। तो ये मैंने जो है इस तरीके से कपड़ा ले लिया है। तो इसके बाद हमें क्या करना है कि इसको बीच में हम इसमें निशान लगा लेंगे। ये हमने एक बीच में निशान लगा लिया है और इस तरीके से इसे काट लेंगे। डेढ़ इंच पर मैंने निशान लगाया और इसके इस तरीके से दो पीस कर लिए हैं। इस तरीके से देखिए। और इसके बाद मैं इसमें चेन लगाऊँगी। तो ये मेरे पास चेन है, तो इसको हमें जिप को किस तरीके से लगाना है, इस तरीके से इसे इस तरीके से रखना है उल्टी साइड में। और यहाँ पर हमें इसके ऊपर सिलाई करनी है मशीन से पक्की। और इसके बाद इसे इस तरीके से हम पलट लेंगे। देखिए उल्टी साइड से लगा के हमें सीधी साइड से पलट लेना है। तो मैं इसे अभी सिलाई करके इसे दिखाती हूँ आपको। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई कर लिया। अब हमें जो ये पीस लिया इसको भी हम इस तरीके से उल्टी साइड रखेंगे और सीधी साइड में इसे पलट के इसमें भी सिलाई कर लेंगे। तो मैं इसमें पक्की सिलाई आपको करके दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमने इसमें पक्की सिलाई कर ली है इस तरीके से। इस तरीके से हमें। और इसके बाद हमें क्या करना है, जब हम इसमें पक्की सिलाई कर लेंगे, देखिए इसमें चेन लग चुकी है एक साइड में। और इसके बाद हमें एक पीस और लिया है हमने और इसमें भी हमने फॉर्म लगाकर सिल लिया है इसको भी। इसके बाद हमें इसे इस तरीके से रखना है और इसे भी हमने चेन जैसे उसमें लगाई थी कि हमें सीधी साइड चेन लगानी है और इसे पलट लेना है। इस तरीके से उल्टी साइड को हम इसे पलट लेंगे, या आप इस तरीके से भी चेन लगा सकते हैं। देखिए पहले हमें इसमें जोड़ना है और उसके बाद हमें इस वाले कपड़े में जोड़ना है। तो यहाँ पे हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे, लगा लेंगे। तो इसे भी मैं मशीन की सहायता से इसे लगा लूँगी चेन को। और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसे। तो देखिए ये हमने इसमें चेन लगा ली है, ये ऊपर वाली लगाई थी और ये यहाँ पे हमने बीच में भी लगा लिए। इसके बाद हमें इसे उल्टी साइड इसे हम फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से, देखिए। और चेन को हमें जो हमने ऊपर चेन लगाई थी इसे इस तरीके से रखेंगे। और अब हमें इसकी साइड पर यहाँ पर सिलाई करनी है और दूसरी साइड भी हमें सिलाई करके और नीचे भी हम सिलाई कर लेंगे। तो इसमें हमें तीनों साइड सिलाई कर लेनी है। इस तरीके से देखिए हमने इसमें मशीन से सिलाई कर लेंगे पक्की। और इसके बाद मैं इसे चेन को खोलूँगी और इसको हम सीधा करेंगे। देखिए मैंने चेन खोल ली है, अब मैं इसे पलट लूँगी और इसके जो आप कॉर्नर है इसे अच्छे से निकाल लें साइड में। इस तरीके से आप इसे सीधा कर लें। और देखिए सीधा करने के बाद ये सुंदर पर्स बनकर तैयार है, जो आप मार्केट के लिए अपने सामान रखने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में ये बन जाता है। और बिल्कुल मैंने ये वेस्ट कपड़े से बनाया है जो हमारे पास घर पर रखा हुआ था। आप किसी भी कपड़े से बना सकते हैं और इसका साइज़ आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आपको बड़ा बनाना है तो इसमें आप ज़्यादा कपड़ा रख लें, तो साइज़ को आप छोटा बड़ा अपने अनुसार रख सकते हैं। और वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।